नमस्कार साथियों, Newsclick में हम आपका स्वागत करते हैं। अब तक कहा जाता था कि आरक्षण की दुनिया में जो आरक्षण मिलने का आधार होगा वह ऐतिहासिक तौर पर सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ापन होगा, लेकिन EWS पे सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है उससे यह हो गया है कि आर्थिक आधार भी आरक्षण का आधार बन सकता है। तो इस पूरे मसले पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं देश के जाने माने समाजशास्त्री प्रोफेसर सतीश देशपांडे। तो सर, आपसे पहला सवाल यही होगा कि जो पांच जजों का फैसला आया है उसमें तीन जज तो ये कह रहे हैं कि ये जो आर्थिक आधार पर आरक्षण EWS का है वो संविधान के बुनियादी ढांचे के खिलाफ नहीं जाता है। इस बात से दो असहमत होने वाले जजों की भी सहमति है। उनकी असहमति केवल इतनी है कि उस कोटे में SC, ST, OBC को शामिल क्यों नहीं किया जा रहा है। तो अगर आप देखें तो पांचों जजों, पांचों जज तकरीबन इस बात पे सहमत हैं कि EWS कोटा यानी कि आर्थिक आधार पर आरक्षण दिया जा सकता है। तो आप इसे कैसे देखते हैं कि जो ये बदल गया है कि कहा जाता था कि ऐतिहासिक तौर पर सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ापन होना चाहिए और अब बात बदल गई है कि आर्थिक आधार भी आरक्षण के लिए हो सकता है और यह संविधान के बुनियादी ढांचे के खिलाफ नहीं जाता है। इसे आप कैसे देखते हैं?
यह कहना सही नहीं है कि जजों ने कहा कि आर्थिक आधार भी हो सकता है। अगर आर्थिक कारण बाकी सभी मानकों या क्राइटेरिया में एक होता तो इससे उतनी आपत्ति नहीं होती, लेकिन वास्तव में जो चिंताजनक बात यह है कि इस फैसले के मुताबिक पांचों जजों ने यह कहा है कि मात्र आर्थिक आधार पर भी, यानी कि केवल आर्थिक आधार पर भी आरक्षण दिया जा सकता है। दिक्कत इस बात से है। अगर बाकी शैक्षणिक और सामाजिक पिछड़ेपन के साथ साथ आर्थिक आधार एक और कारण के रूप में लिया जाता तो वो बात और थी, लेकिन जो EWS की जो श्रेणी बनती है वो केवल और केवल आर्थिक आधार के पर बनती है, और इसको भी जब आरक्षण मुहैया कराई जाती है तो इससे आरक्षण का जो विचार है, उसकी जो अवधारणा है, वो पूरी तरह से एक तरह से ध्वस्त हो जाती है। जो इसकी जो बुनियादी धारणा थी वो अब नाकाम हो जाती है।
तो थोड़ा इसे स्पष्ट कीजिए कि जो बुनियादी धारणा थी वो पूरी तरह से नाकाम हो जाती है, थोड़ा खुलकर बताइए।
<clears throat> देखिए, आरक्षण की कहानी होती है पहले, ये शायद बहुत लोगों को ध्यान में नहीं रखते इसे।
आ, ये जिसे पूना समझौता या Poona Pact कहते हैं 1932 का, तब से ये शुरू होती है। उस समय संदर्भ ये था कि ब्रिटिश सरकार ने एक पहल की थी कि अलग-अलग समुदायों को उनका अलग निर्वाचन समूह बनाने दिया जाएगा, सेपरेट इलेक्टोरेट जिसे कहते हैं, कि यानी कि वो अपने अपने जनप्रतिनिधि अलग से चुनेंगे, बाकी सामान्य चुनाव में भी शरीक होंगे, लेकिन उनके अपने प्रतिनिधि केवल उनके समाज द्वारा चुने जाएंगे, यानी उनके उनका एक अलग निर्वाचन समूह बनेगा। तो इसके खिलाफ ये केवल दलित और आदिवासी के लिए ही नहीं, जिन्हें उन दिनों डिप्रेस क्लासेस कहा जाता था, केवल उनके लिए नहीं बल्कि कई और समुदायों के लिए भी ये तय हुआ था। तो इस पहल के खिलाफ, इसके विरोध में Mahatama Gandhi ने अपनी जिंदगी में, राजनीतिक जीवन में पहली बार आमरण अनशन का की घोषणा की कि वो अगर ये फैसला वापस नहीं लिया जाता है तो वो आमरण अनशन करेंगे, और ऐसा उन्होंने पहली बार किया। तो इस, जाहिर है कि इस तरह का जो दबाव, सारे देश का दबाव जब आया तो जो दलित नेता थे उस समय, जिनमें प्रमुख बाबा साहब अंबेडकर थे, उनको ये बात माननी पड़ी और वो प्रस्ताव वापस लेना पड़ा। तो उसके निर्वाचन क्षेत्र को की मांग को त्यागने के बदले में दलित आदिवासी समुदाय को ये आश्वासन दिया गया, ये गारंटी दी गई कि जो विधानसभा बनने वाली है, विधान विधान परिषद बनने वाला है, उसमें आपको तयशुदा तौर पर कुछ सीटें मिलेंगी। और जो पहले जो प्रस्ताव में जो पहले सीटों की संख्या थी उन्हें काफी बढ़ा दी गई। तो यहां से आरक्षण की मूल धारणा का जन्म होता है। तो यहां आप देखेंगे कि किसी प्रकार के पिछड़ेपन या किसी प्रकार के त्रुटि या कमी किसी समुदाय की, उसका सवाल ही नहीं है। सवाल यह है कि कुछ समुदाय हमारे समाज में ऐसे रहे हैं जिनका बाकायदा केवल प्रचलन के हिसाब से नहीं, केवल व्यवहार के हिसाब से नहीं, बल्कि कायदे कानून के अनुसार उन्हें बहिष्कृत किया जाता था। जातिगत कायदे कानून के तहत उनका बहिष्कार जायज ठहराया जाता था। ऐसे समुदायों को जिनको समाज जबरदस्ती जिनका बहिष्कार करता है, इस जबरदस्त जबर, जबरदस्ती बहिष्कृत किए जाने का इसका इलाज क्या होगा? इसका इलाज यही होगा कि अगर इनको ज़बरदस्ती शामिल किया जाए। तो एक तरह से आप ये समझ सकते हैं कि Reservation जो सामाजिक प्रथाएँ हैं बहिष्कार की, उनके काट के रूप में सामने आया। कथित सवर्ण समाज की बीमारी का, क्या आखिर भेदभाव करता कौन है?
हम्म।
ये तो सवर्ण समाज करता है ना।
हम्म।
तो दिक्कत तो सवर्ण समाज के साथ है। मूल धारणा यही थी। तो यानी ये भेदभाव की जो बीमारी है जिससे सवर्ण समाज ग्रस्त था, उसकी, उसके इलाज के रूप में ये धारणा बनी कि आरक्षण द्वारा ऐसे लोगों का जिनका पहले बहिष्कार होता था उनको हम शामिल करेंगे। तो यहाँ से 1935 में इसे गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट बना, जब पहली बार ये सूचियाँ बनी, जिसे हम अनुसूचित कहते हैं ना, तो जिस सूची में उनको सूचीबद्ध किया गया वो सूचियाँ, औपचारिक सूचियाँ, सरकारी सूचियाँ 1935 में बनी। और उन 1935 में बनी सूचियों को लगभग शब्दशः 1950 में जब नया संविधान बना तो इसमें ले लिया गया। तो इस तरह आरक्षण की मूल नीति सामाजिक बहिष्कार के काट के रूप में इसका जन्म हुआ था। लेकिन जो Constituent असेंबली हमारी थी, जो उसमें जो सारे विवाद हुए, वहाँ जो वर्चस्ववादी जो समुदाय थे, जो वर्चस्ववादी आवाजें थी, जो दबंग आवाजें थी, उनका, उनकी प्राथमिकता ये थी कि सारे भारत को एकजुट माना जाए और जो विभिन्न प्रकार के विभाजन है समाज में, विभिन्न प्रकार की गैर बराबरियाँ हैं, उन पर ज्यादा ध्यान न दिया जाए, उनको ज्यादा तवज्जो न दी जाए। तो भाव की भाषा को एक तरह से दबा दिया गया, उसे किनारे कर दिया गया और भेदभाव के बदले पिछड़ेपन की भाषा को सामने लाया गया। तो जो समुदाय भेदभाव के कारण पिछड़ जाते हैं, तो वो मूल कारण एक तरह से किनारे कर दिया गया, क्योंकि लोग नहीं चाहते थे, जो उस समय के वर्चस्ववादी तबका था वो नहीं, वो यह नहीं चाहता था कि भेदभाव जैसे विषय को प्राथमिकता दी जाए। तो इसलिए भेदभाव की के बारे में बोलना एक तरह से आ, हमारा संविधान उसके बारे में बोलता ही नहीं है, वो बोलता है पिछड़ेपन के बारे में या कमजोरी, economically weaker, weaker sections of society, यानी कि जो समाज के पिछड़े तबके या उनके कमजोर तबके। जबकि ये कमजोरी या, या पिछड़ापन आया कैसे? ये बहिष्कार से।
बहिष्करण से।
तो इसलिए, लेकिन ये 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 वाली भाषा हावी हो गई।
तो इसलिए भेदभाव की भाषा को दोबारा एक तरह से उसमें जान फूंकने के लिए आंदोलन की जरूरत थी और वो आंदोलन सत्तर के दशक तक नहीं आया। मूल धारणा तो ये थी, लेकिन आजादी के बाद इस इसकी धारणा को एक तरह से बदल दिया गया। आ, वैसे ये पूना समझौता के साथ ही आ, एक तरह से दलित आदिवासी समुदाय और बाकी सवर्ण समाज का रिश्ता तरह से निर्णायक रूप से बदल गया। इसे थोड़ा सरलित सरल तरीके से समझाया जाए तो ऐसा हम समझ सकते हैं कि कथित तौर पे यानी परोक्ष रूप से सवर्ण समाज अपने को देश का मालिक मानने लगा और उस मालिक की हैसियत से वो दबे कुचले हीन दीनहीन समुदायों को अपनी तरफ से अपने बड़प्पन के कारण उन्हें कोई आरक्षण जैसा कोई दान दक्षिणा या इस तरह की चीज उन्हें बख्शीश के रूप में दी जा रही हो, ऐसी भावना बनाई गई आरक्षण के बारे में। और सवर्ण तबके ने ये ये बात मन आ, उनके मन में घर कर गई। और आज भी जो सड़क पर आप जब आमतौर पे जो बहसें देखेंगे उनमें यही दृष्टिकोण एक तरह से बसा हुआ है कि आरक्षण परोक्ष रूप से ही सही सही अवचेतन रूप से ही सही सवर्ण तबका जो देश का मालिक है वो अपनी उदारता के कारण बाकी तबकों को अपनी तरफ से कुछ दे रहा है, जबकि ये देश सबका देश है और आरक्षण की मूल धारणा संपूर्ण नागरिकता सबको प्रदान करने के लिए बनी थी।
हम्म। हाँ दे रहा है।
तो उसके बाद जब ये धारणा बनी कि ये तो एक प्रकार का कल्याणकारी कार्यक्रम है और ये पिछड़ेपन का इलाज है, तो इसीलिए ये पिछड़ेपन की होड़ शुरू हुई कि कौन ज्यादा पिछड़ा है, पिछड़ा पिछड़ेपन के मानक क्या होंगे, इसके लिए किस तरह का सर्वे किया जाए, ये सारे सवाल उठने शुरू हुए, जबकि मामला हमेशा भाव का रहा और इसको एक तरह से गोलमोल करने के लिए या इसको ज्यादा जो सवर्ण समाज के लिए ज्यादा स्वीकार्य है उस तरह की भाषा का इस्तेमाल आजकल किया जाता है। तो इसी की ये लंबी कहानी है। तो उसके बाद से सब बड़ा मोड़ आया इस इस प्रश्न में, जब आरक्षण के प्रश्न में, जब जिसे हम मंडल मोड़ कह सकते हैं।
हम्म।
तो पिछड़ी जातियों की स्थिति कुछ हद तक या काफी हद तक दलित आदिवासी वर्ग जैसी थी, लेकिन कुछ हद तक वो भिन्न भी थे, अलग भी थे। कथित जो जिसे अन्य पिछड़ा वर्ग का दर्जा दिया जाता है, ये जो नई जो कैटेगरी बनी, इसमें कई अलग अलग तरह की जातियां आती हैं जो अलग अलग प्रांतों में, अलग अलग हमारे देश के अलग अलग भागों में उनकी स्थिति अलग अलग है। लेकिन इनके कुछ भाग ऐसे हैं जो वर्चस्ववादी तबके में आते हैं, जो जमींदार हैं, जो संपन्न हैं, और बहुत से ऐसे समुदाय हैं जो जिनकी हालत बहुत खराब है, जिनके साथ बहुत लगभग दलितों जैसा भेदभाव ही होता है। तो ये लेकिन ये सारे मिले जुले हैं, एक ही कैटेगरी में आ जाते हैं, जिस जिसकी वजह से काफी दिक्कतें आती हैं। तो इससे एक तरह से एक नया आयाम इसमें जुड़ा कि शैक्षणिक और सामाजिक पिछड़ापन और इसको मापने के अलग अलग मापदंड, इसको लेके बहुत सारे विवाद।
हम्म।
और उसके बाद का जो दौर आया उसमें आरक्षण एक विशुद्ध कल्याणकारी कार्यक्रम के रूप में सामने आया और किसी और कल्याणकारी कार्यक्रम की तरह इसका भी यही था कि जिस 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 समुदाय में भी दम है, राजनीतिक शक्ति है या चुनावी शक्ति है, चुनावी गणित जिसके साथ है, और जो एक तरह से सरकार पर दबाव डाल सकते हैं, वो अपने अपने लिए आरक्षण की मांग करने लगे।
हम्म। हम्म। करने लगे।
हाँ, और उसी का उसी रास्ते पर आगे चलते हुए हम इस मुकाम पे पहुंचते हैं कि EWS के मुकाम पे पहुंचते हैं, जब ये यानी आरक्षण की धारणा को सिर के बल खड़ा कर दिया गया है।
ठीक। खड़ा कर देता है, ठीक। तो आप ये एक बहस हमेशा होती थी, एक बात कही जाती थी जोर देके कि आरक्षण गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम नहीं है, सामाजिक न्याय का एक औजार है। अब तो जब आर्थिक आधार पर भी आरक्षण मिलने की बात हो गई है, तब तो ये पूरी जो लाइन है वो खारिज हो जाती है, ये पूरा बहस खारिज हो जाता है।
सवाल ये नहीं है कि गरीबों के लिए कुछ नहीं किया जाना चाहिए या आर्थिक आधार बिल्कुल निरर्थक है, ये कभी ये तर्क किसी ने कभी नहीं दिया है, या कम से कम मैं तो नहीं दे रहा हूं। सवाल ये है कि समस्या क्या है और उसका उपाय क्या है, उस समस्या से निपटने का उपाय क्या है, इन दोनों में तालमेल होना चाहिए। तो अगर समस्या भेदभाव है तो केवल आर्थिक से भाव नहीं जाएगा। अपने अपने आर्थिक स्तर पे जो जिनके साथ भेदभाव होता है, स्थायी तौर पे जिन समुदायों के साथ भेदभाव होता है, उनके साथ ये भेदभाव होता रहेगा। तो जैसे मान लीजिए मैं दलित आईएएस ऑफिसर हूं, तो हो सकता है कि आम आदमी की तुलना में मेरी हैसियत ज्यादा है, लेकिन मुझ जैसे और आईएएस ऑफिसरों के समाज में मेरे साथ भेदभाव होगा। तो
बिल्कुल।
भेदभाव और आर्थिक स्थिति ये दोनों अलग हैं और इन इन दोनों को एक समझना या या ये समझना कि एक की मात्रा ज्यादा होगी तो दूसरे की कम हो जाएगी, ये एक तरह की नादानी है, जो कि कम से कम आज की तारीख में सरकारों को और नेताओं को ऐसी नादानी अब नहीं करनी चाहिए कि ऐसा समझें कि आप आपके पास पैसा आ जाएगा तो फिर आपकी जात लुप्त हो जाएगी। ऐसा नहीं होता, या ऐसा केवल कुछ जातियों के साथ हो सकता है, सभी जातियों के साथ नहीं हो सकता। तो इसलिए सवाल यह है कि जिन जो आर्थिक परेशानियों के जिनके जिनकी आर्थिक दिक्कतें हैं, जो गरीब हैं, उनके लिए हमारे देश में ढेर सारे कार्यक्रम बने हैं।
हम्म।
सारा हमारा विकास का जो कार्यक्रम है आजादी के बाद से सारा कुछ गरीबों के लिए है। यानी कम से कम उसूल तो यही है कि ये सारा गरीबों के लिए है। तो लेकिन आरक्षण जैसी नीति है ये बहुत महत्वपूर्ण इसलिए जाति ऐसी चीज है जिसे हम शाश्वत नहीं रखना चाहते। हम चाहते हैं, या कम से कम तरक्की पसंद लोग चाहते हैं कि जाति जातिमय समाज से हम उभरें, लेकिन उस सुनहरे कल तक पहुंचने के लिए जहां जाति का की कोई प्रासंगिकता नहीं होगी, कम से कम ऊंच नीच के स्तर पर तो इसकी प्रासंगिकता नहीं होगी, उस सुनहरे कल तक हम जो आज खड़े हैं ऐसे समाज में जो पूरी तरह से जातिग्रस्त है, तो हमारे आज से, हमारे वर्तमान से हम उस कल तक कैसे पहुंचे, सवाल ये उठता है ना।
बिल्कुल।
तो यही एक तरह से विडंबना रही है, ये दुविधा रही है आधुनिक राजतंत्र के सामने कि जिस चीज का आप उन्मूलन चाहते हैं उस चीज को मापना, उसका आकलन करना, उसे पहचानना जरूरी है।
हम्म। बिल्कुल।
और ऐसा करने से ये सही है कि उसमें थोड़ी नई जान जरूर आ जाती है, लेकिन उसे पहचाने बिना आपको ये पता नहीं चलेगा कि आप वाकई उसका उन्मूलन कर रहे हैं या केवल आप उसे दबा दे रहे हैं और जो सतह से नीचे वो अपना काम करते रहे।
ठीक। कर रहे।
हाँ, तो इसलिए ये जरूरी है कि हम जिस तरह की समस्या है उसी तरह का समाधान खोजें।
बिल्कुल।
तो जहां आर्थिक समस्या है समाधान आर्थिक होने चाहिए, जहां भेदभाव की समस्या है वहां दवा कुछ और आ, होनी चाहिए। और इसलिए भेदभाव की दवा है आरक्षण, इसको हर स्थिति में इसका इस्तेमाल नाजायज है।
एक बात और कि जो जजों ने फैसला दिया है उसमें तीन जजों ने यह कहा है कि EWS कोटा के अंतर्गत SC, ST, OBC को शामिल नहीं किया जाएगा, इन्हें पहले से आरक्षण मिलता आ रहा है तो इन्हें क्यों शामिल किया जाए। इसको आप कैसे देखते हैं?
सवर्ण मानस की ये खुशफहमी रही है हमेशा कि जिसे हम गैर आरक्षित या अनरिजर्व्ड या जो ज्यादा प्रचलित पद है जनरल कैटेगरी कहते हैं, सामान्य, वो वास्तव में सवर्ण तबके लिए तबके के लिए आरक्षित है, ऐसी धारणा उनके मन में है। लेकिन कानून ये कहता है कि अगर कोई चीज उस पर कोई रोक टोक नहीं है, अगर वो वाकई ओपन कैटेगरी है, अनरिजर्व्ड है, यानी कि वो आरक्षित नहीं है, तो परिभाषा से ही, अपनी इस परिभाषा से ही ये तय होता है कि किसी भी जाति या धर्म या किसी और इस तरह के समुदाय का व्यक्ति, नागरिक, उसकी पात्रता के लिए वो योग्य है। तो जब हम ऐसा नहीं करते, जैसे पहले भी ऐसा होता था कि जब तक कोर्ट ने कोर्ट के फैसले नहीं आए तो ऐसा किया जाता था कि जो जो सीट रिजर्व, जो आरक्षित सीटें भरी भरी नहीं जाती थी, जो खाली रह जाती थी, उन पे जनरल कैटेगरी के लोगों को लिया जाता था, जो कि गैर कानूनी है, और उसके लिए भी कोर्ट की आ, मदद की जरूरत रही आ, पड़ी। अब ये कानून साफ हो गया है, बिल्कुल साफ है कि आप आ, अगर आ, कोई आरक्षित कैटेगरी से भी है और उसके नंबर या उसका उसका जो उसकी जो रैंक है, उसका जो उसकी श्रेणी जो है आ, वो अगर उसके लायक है ओपन कैटेगरी में आने की, तो उसे लिया जाना चाहिए। यानी कि ओपन कैटेगरी वाकई ओपन हो, यानी कि वो सबके लिए खुली हो। लेकिन ये जो फैसला है ये पूरी तरह से गैरकानूनी है और संविधान के आत्मा को छोड़िए, उसके उसके जो संविधान में लिखा हुआ है उसके भी खिलाफ है। तो मुझे अभी तक समझ में नहीं आता कि ये कैसे, वैसे ये बहुत कड़े शब्दों में लिखा है,
हम्म।
जस्टिस भट्ट ने लिखा है, हाँ, आ, लेकिन बाकी तीन मान गए इसमें कि इनको बाहर किया जा सकता है।
भट्ट ने, बिल्कुल।
तो मेरे ख्याल से ये न्याय संगत तो नहीं है, नहीं तर्क संगत।
ये पचास प्रतिशत की जो लिमिट कही जाती थी कि इससे अधिक नहीं होगा, लेकिन इसे भी खारिज कर दिया गया है कि इससे अधिक हो सकता है। इस पर आपकी क्या राय है?
मुझे इससे इतनी विशेष चिंता नहीं है कि आ, सवाल यह है कि इसका उपयोग कैसे हो,
हम्म। बिल्कुल।
आ, और जिसे हम खुली स्पर्धा कहते हैं या ओपन कंपटीशन कहते हैं, कहां तक वाकई खुली है, ये कहां तक सबके लिए बराबर है? क्योंकि इसका मतलब यही होता है कि जिसके पास संसाधन ज्यादा हैं, जो संपन्न है, उसे हमारे समाज में, हमारे समाज में नहीं, दुनिया के बहुत बहुतेरे समाजों में, लगभग सभी समाजों में उसे पूरी छूट है। मैं, अगर मैं अमीर हूं तो मुझे पूरी छूट है कि मैं अपने अपनी दौलत का पूरी पूरी तरह से फायदा उठाऊं, और आप मेरे साथ स्पर्धा, आप किसी प्रतियोगिता प्रतियोगी हैं आप मेरे, तो और आपके पास इतने संसाधन नहीं है, तो ये जायज माना जाता है कि मैं अपनी दौलत का पूरा पूरा फायदा उठाऊं और इसके बावजूद हम और आप बराबरी के स्तर पर स्तर के प्रतियोगी माने जाएं। तो ओपन कंपटीशन जैसी चीज ये समाज में बहुत कम होती है, तो इसलिए मुझे इस बात से इतनी चिंता नहीं है कि इस इस श्रेणी को कम किया जा रहा है। ये जरूर है कि एक तरह से ये एक मानक बन सकता है आरक्षण की नीति की सफलता का और इसे बंद करने का समय कब आएगा ये हम कैसे पता लगाएं। इसका एक मानक, इसका एक सूचक बन सकता है ये जो ओपन कैटेगरी है। अगर ओपन कैटेगरी में जो लोग आने लगते हैं उसी अनुपात में आने लगते हैं जिस अनुपात में समाज के समाज में दूसरे विभिन्न समुदाय हैं, तब वो दिन करीब आ गया जब Reservation की जरूरत नहीं है।
ऐसा जिसके सब सबसे करीब आया है एक राज्य हमारे यहाँ, वो है तमिलनाडु, जहाँ सबसे पहले आरक्षण की नीति शुरू हुई और एक पूरी सदी लगी उन वहां शुरू हुई है इसी प्रकार।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो एक सदी बाद अब यह स्थिति आ गई है कि जो ओपन सीट होते हैं उस पे भी सभी समुदायों के लोग लगभग उसी अनुपात में अब आने लगे हैं जितना कि उनका अनुपात समाज में है। तो ये एक बहुत बड़ी उसकी खूबी है कि ओपन कैटेगरी एक तरह का सूचक बन सकता है हमारे लिए कि ये ये नीति कहाँ तक सफल हो रही है समाज में बराबरी लाने के
आपसे सर अंतिम सवाल ये होगा कि हमारा जो समाज है, भारतीय समाज, और जिसके बहिष्करण को आप कह भी कह रहे थे कि जातिगत आधार पर समुदाय बनाता है, और जो इस फैसले से दिखता है कि ये अब आर्थिक आधार पर दिया जा रहा है, यानी कि एक व्यक्ति को दिया जाएगा, एक समुदाय तो हुआ नहीं। तो क्या ऐसा भी होता है कि गरीबी जो है एक तरह का अब समुदाय बनाने लगी है, क्या ऐसा है? और इसी में एक थोड़ी एक और बात आप बता दीजिए, एक हमेशा रहता है कि जित भेदभाव के बहुत सारे स्तर होते हैं, जैसे जातियों के आधार पर, धार्मिक आधार पर, भाषाई आधार पर, भौगोलिक आधार पर, क्या आर्थिक आधार इन सब भेदभाव स्तरों को पार कर जाता है? थोड़ा इसे बता दीजिए।
लिए। वैसे कई आ, सामाजिक चिंतक उनकी आशा रही कि आर्थिक आधार पर भी टिकाऊ समुदाय बन सके, और समाजवादी और मार्क्सवादी सोच की मूल धारणा यही रही है कि जो जिस प्रकार के समुदाय बनेंगे, जिस प्रकार का समाज बनेगा, जिस तरह का भाईचारा बनेगा, वो आर्थिक आधार पर ही बनेगा। लेकिन इस तरह की जो अपेक्षाएं थी वो खरी नहीं उतरी हैं, और ये एक यथार्थ है कि सारी दुनिया में आ, आ, केवल वर्ग के आधार पे समुदायों का बन, टिकाऊ समुदायों का बनना आ, हमेशा चुनौतीपूर्ण रहा है। ये उन समाजों में भी पूरी तरह से या टिकाऊ तौर पे सफल नहीं हो पाया जहां सरकारें समाजवादी सरकार थी या साम्यवादी सरकारें थी, कम्युनिस्ट सरकारें थी। वहां भी सामाजिक स्तर पे इसे नहीं कर पाया, इसे सफल नहीं कर पाया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आर्थिक आधार पे कभी नहीं बन सकता, और इसका मतलब ये भी नहीं कि आर्थिक आधार पे जिस तरह के समुदाय बने या जिस तरह के समूह बने वो दूसरे आधार पे बने समूहों की तरह ही हों या हूबहू उनकी जैसे हों तो उनमें एक अलग प्रकार का भाईचारा या एक अलग प्रकार का आ, की मैत्री बन सकती है। लेकिन आज तक और खासकर राजनीतिक और चुनावी संदर्भ में आ, ये पूरी तरह से नहीं हो पाया है कि आ, एक आर्थिक तबके को अपने हितों के को पहचान कर वो हाँ तो उसे लामबंद किया जाए, ऐसी कोशिश की गई है, लेकिन ये पूरी तरह से सफल नहीं हो पाया है।
लामबंद किया जा सकता
और इसी वजह से अलग अलग तरह की, लेकिन ये बात ज़रूर है कि हर अलग जो भी अस्मिता मूलक जो भी बने हैं समुदाय, उन सभी में आर्थिक कारणों के कारण
हम्म। मौजूद।
दरारें हैं, कई सारी दरारें हैं। और हमारे समाज में लगभग हर समुदाय अब आर्थिक तौर पर विभेदीकरण काफ़ी है।
एक विशद चर्चा के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको हमारे वीडियो ठीक लगते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारी Website पर जाकर हमारी खबरों को पढ़ सकते हैं, हमारे फेसबुक पेज और ट्विटर पेज को लाइक कर सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए Newsclick.